नमस्कार दोस्तों चत्तीसगर लेटस्ट न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी घटना सामने आई हैं। भीशन सडख हादसे में तीन यूवकों की दर्दनाक मौत, मचा कोहराम, सक्ती थाने से छूट कर घर जा रहे यूवक की बाइक को तेज रफ्तार वाहनने तक कर मार दी। इस हादसे में बाइक सवार तीन यूवकों की मौत हो गई। मृतकों में दो सगे भाई थे। घटना हसौद थानक शेत रखी है। जानकारी के मुताबिक ग्राम रनपोटा निवासी यूवक अनिल चोहान को हसौद पुलिस ने नाबालिक के किड्नेपिंग के आरोप में पकड़ा था। शुक्रवार को पुलिस ने अनिल को हिरासत में लिया था और शनिवार की सुबह छोड़ दिया था। अपने भाई शनी चोहान और दोस्त वैश्वफ के साथ एक बाईक में सवार होकर घर लोट रहा था। इस दोरान रनपोटा जाने वाले मार्ग में अग्यात वाहन चालक में जोरदार टक्कर मार दी। हादसा इतना भीशन था कि बाईक के पर खच्चे उड़ गए थे। राहगीरों ने घटना के बाद तीनों युवकों को गंभीर हालत में अस्पताल में भरती कराया। यहाँ पर उपचार के दौरान डॉक्टरों ने तीनों को मृत घोशित कर दिया। एक साथ तीन युवकों की मौत की खबर के बाद पूरे गाव में मातम पसरा हुआ है। वहीं अपने दो बेटों को खो देने के गं में परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।